Ayurveda Home Care, आपके घर का डॉक्टर, रखें आपके स्वास्थ्य का ख्याल। Ayurveda Home Care में आपका स्वागत है। आँखें हमारे शरीर का बहुत ही ज़रूरी अंग है। इसी के ज़रिए हम इस खूबसूरत दुनिया को देख सकते हैं। इतना ही नहीं, ये हमारी खूबसूरती को बढ़ाने में भी काम आती हैं। खूबसूरत आँखें हमें एक अलग पहचान देती हैं। ये हमारे शरीर का सबसे संवेदनशील अंग भी है और इनकी सही ढंग से देखभाल अत्यंत आवश्यक है। आजकल लोग कंप्यूटर के सामने ज़्यादा देर तक बैठते हैं, जिसका असर आँखों पर पड़ता है। यदि आँखों की सही तरीके से देखभाल न की जाए तो देखने की क्षमता पर भी असर होता है। हमारी आँखों का स्वास्थ्य हम किस तरह का भोजन करते हैं, इस पर भी निर्भर करता है और इस बात को कोई झुटला नहीं सकता। खाद्य पदार्थों में पोषक तत्वों का समावेश हमारी आँखों से संबंधित कई समस्याओं को रोकने में मदद करता है। यहाँ तक कि सही पोषक तत्वों को लेने से आँखों पर उम्र का असर भी कम होता है। आइए जानते हैं आँखों के लिए कुछ अच्छे आहार का डाइट चार्ट, जिनकी मदद से प्राकृतिक रूप से आँखों की रोशनी में वृद्धि की जा सकती है। हमें अपने आहार में ऐसे खाद्य पदार्थों को शामिल करना चाहिए जिनमें vitamin, zinc, selenium, omega three fatty acid आदि शामिल हों। इन सब का क्या फ़ायदा है और हमें कैसे मिलेगा, अब ये भी जान लेते हैं। Vitamin A. Vitamin A retina के फ़ंक्शन को बढ़ाता है। उम्र बढ़ने का असर रेटिना पर पड़ता है, लेकिन अगर आप विटामिन ए युक्त आहार का सेवन ज़्यादा मात्रा में करते हैं तो रेटिना पर उम्र का ज़्यादा असर नहीं होता है और देखने की क्षमता भी कम नहीं होती। इसके लिए लाल शिमला मिर्च, गाजर, अंडे, मीठा आलू, खुबानी, अजवाइन के फूल, बटरनट स्क्वॉश आदि का सेवन किया जा सकता है। विटामिन सी। विटामिन सी का सेवन करने से मोतियाबिंद होने की संभावना कम करती है। इसके अलावा विटामिन सी खाने से आँखों में काले धब्बे नहीं पड़ते। मोतियाबिंद की समस्या अधिक उम्र के लोगों को ज़्यादा होती है। खट्टे फल जैसे संतरे, अंगूर, नींबू और अन्य फल जैसे स्ट्रॉबेरीज, पपीता, कीवी, पत्तेदार साग, सरसों का साग, पालक, ब्रोकली, गोभी, ब्रसेल्स स्प्राउट्स, अजवाइन के फूल, अजमोद और अमरूद आदि में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। विटामिन ई। विटामिन ई मोतियाबिंद के विकास को धीमा करता है। अगर आपके डाइट चार्ट में विटामिन ई युक्त आहार शामिल है तो कैटरैक्ट होने की संभावना भी कम होती है। इसलिए विटामिन ई युक्त खाद्य पदार्थों का सेवन करना चाहिए। पपीता और कीवी, गेहूँ के बीज, नट, बादाम, अखरोट, पिस्ता, काजू, पेकान, सूरजमुखी के बीज, पालक, सरसों का साग, स्विस, जैतून का तेल, सूरजमुखी तेल, कुसुम तेल और मक्का का तेल आदि में विटामिन ई भरपूर मात्रा में होता है।
सेलेनियम। स्वस्थ आंखों के लिए सेलेनियम बहुत ज़रूरी होता है। ये कैटरैक्ट की संभावना को होने से बचाता है। इसके अलावा अगर किसी व्यक्ति को मोतियाबिंद की समस्या है तो सेलेनियम युक्त आहार खाने से जल्दी आराम मिलता है। नट, गेहूं के बीज, जई, भूरे चावल, प्याज, मशरूम और जौ आदि में और नॉन वेजिटेरियन फूड्स जैसे मछली, चिकन और तुर्की में सेलेनियम पाया जाता है। जिंक। आंखों के लिए ज़रूरी मिनरल्स जिंक युक्त खाद्य पदार्थों के सेवन से मिलता है। जिंक युक्त पदार्थों का सेवन करने से आंखों में धब्बे पड़ने की समस्या नहीं होती है। तिल के बीज, मूंगफली, दही, डार्क चॉकलेट और कोको पाउडर तथा पोर्क में जिंक भरपूर मात्रा में होता है। आंखों को स्वस्थ बनाए रखने के लिए आहार के साथ साथ पर्याप्त नींद भी ज़रूरी है। योगा और एक्सरसाइज भी आंखों की रोशनी बढ़ाती है। इसके अलावा आंखों की नियमित जांच करवाते रहिए और अगर कोई समस्या हो तो चिकित्सक से अवश्य संपर्क कीजिए। हमारी पूरी कोशिश है कि ऐसे ही स्वास्थ्यवर्धक नुस्खे आपको बताते रहें और आप इसका पूरा लाभ उठाते रहें। तो कीजिए सब्सक्राइब हमारा चैनल Ayurveda Home Care आज ही। धन्यवाद।